किसान भाइयों नमस्कार। आप देख रहे हैं आज जो है खेत में ईख बुआई शुरू होगी। मौसम पहले सुबह जो है बारिश होगी थी, अब ठीक हो गया। ये एक आँख से बो रहे हैं बयालीस इंच पर। ये बीज है भाइयों चौदह दो सौ एक और इसके बराबर में जो है नौ खूड ये ज़ीरो एक सौ अट्ठारह के हैं और चारों तरफ़ जो रखेंगे, जैसे ये दो खूड हैं, ये ज़ीरो अट्ठानवे ज़ीरो चौदह के हैं, ये वाले दो खूड, और ये दोहरे के जो खूड हैं, ये अट्ठानवे ज़ीरो चौदह के रखेंगे। और इससे परे जो है भाइयों तेरह दो सौ पैंतीस की वैरायटी आ जाएगी। इसमें कई वैरायटी रखी जाएगी, ये बयालीस इंच पे है। और देख सकते हैं किस तरीके से बिंदा ठेकेदार जो है खूड में बीज की पूर्ति कर रहे हैं। ये यहाँ पे जो है इस तरीके से इन्हें मिलाया जा रहा है। पुनीत भाई जो है खेत के कोने वगैरह बना रहे हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से। कोने में जो है भाई ये फावड़े का काम रह जाता है। तो भैया जी पूरा हो गया काम?
हाँ बस यहाँ एक यो खूड़ बना देंगे अभी यो।
ठीक ठीक ठीक। तो ये तो पूरे हो गए सब?
सब पूरे हो गए फिट हो गया काम।
जी भाई ये आठ दस आठ सात खूट रह रहे हैं इनका जो बीज है सामने खड़ा है तसला विधि में से तेरह दो सौ पैंतीस वो बो देंगे इनमें।
ये इधर लस्सी लगा दी।
तो इसमें तीन चार वैरायटी हो जाएँगी। ये देख सकते हैं। आगे जो है इसमें दवाई जब डाल लेंगे या बुआई करेंगे वो और वीडियो आपको दिखाएँगे ज़रूर। भाइयों जैसे कि आपको मालूम था कल बारिश हो गई थी दोपहर बाद में, पहले ये खेत बोया हमने। अब हम इसमें भाइयों दवाई डाल लेंगे, दवाई कौन सी डाल लेंगे वो भी दिखाएँगे आपको। और उसके बाद में जो हम हैं पैरों से इस पर हल्की हल्की मिट्टी कर देंगे। अगर रात में बारिश पड़ेगी तो ठीक है, नहीं तो फिर इसे हल्का हल्का सा पानी लगा देंगे। ये देख सकते हैं बयालीस इंच पर बोया हुआ गन्ना है। बारिश इतनी तकड़ी पड़ी कि भाइयों गन्ने के ऊपर मिट्टी आ गई हल्की हल्की सी। भाइयों अब हम आ गए हैं ट्वेल्व पे। ये इफ्को की डीएपी है अट्ठारह छियालीस, देख सकते हैं ये दस किलो बीघे के हिसाब से लेंगे। और ये एमओपी है, पोटास जो होती है, ये लाल वाली जो होती है, अब तो ये काफ़ी महँगी आ रही है, इसे ले लेंगे करीब पंद्रह किलो। और ये जो है तीन बोतल आई है, चार, एक छोटी बोतल है। ऊर्जा है, ये कोरल जी है, ये थाइफोनेट है, थाइमैक्सोम बोलते हैं जिसे, और ये है टिब्रोस टेबुकोनाजोल और सल्फर, ये लिक्विड में है। इन्हें भाइयों एक पात्र में लेकर उसमें मिला के तब इसके ऊपर कोटिंग करेंगे। अब मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से करेंगे, दिखा देते हैं। भाई हमने पंद्रह किलो पोटास ले लिया, बिंदर ने इसे अंदर रख दिया, आपके सामने है सर। भाई इसमें से और ले लो, ऐसा कोई पंद्रह किलो के आसपास। बस जी पंद्रह किलो हो गई होगी, हाँ। बस ठीक है। इसे भी बिंदर भाई बाँध के ना ऐसे ही रख दो अंदर।
भाई थोड़ी सी जो है राख ले लेते हैं, क्योंकि घर पर राख ही मिली।
<laughs>
बालू रेत भी ले सकते हैं या सूखी मिट्टी।
हाँ।
बारिश हुई थी तो कुछ नहीं मिला, हमने यहाँ पर लाकर राख रखी।
बस। और लगो।
ठीक है भाई, और ले लो थोड़ी सी। ये तो अच्छी चीज़ है, कोई बुरी बात नहीं।
हाँ खा तो लगेगा।
राख तो एक तरह का मतलब कीटनाशक ही मानना जाता है पहले ज़माने से। बस जी, भैया बस बस।
बस।
बिंदर, अब एक काम करो, ये खेत है दो बीघे के आसपास, डेढ़ भी मान लें, दो भी मान लें तो इसमें से ये दवाई है पाँच बीघे की तो इसमें आप इसे आधे से कुछ कम डालियो, ठीक है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म तो जल्दी घेरो। कम ही घेरो।
इसका एक बार देख लो।
इसे ही दिखाओ पहले फार्मूला।
भाई देख सकते हैं ये जो है यहाँ तक है, भाई इसे आधे से कुछ कम करियो।
ये इतने कर लें।
हाँ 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 कर लो कर लो। देखो किस तरीके की निकलेगी। बाबा बहुत होगी।
बस अब हो गया अब इसकी डांट।
ठीक है ठीक है। भाई दूसरे नंबर पे जो है ये ट्यूब्यूस डाल लेंगे। थाइमक्सोम बोलते हैं जिसके अंदर होता है।
वो तो चूरन सा।
जी, डालो डालो डालो। हाँ हाँ हाँ। बाबा बात दी। होगी।
अभी नहीं।
चलो बस, होगी। ठीक है। भाइयों, ये जो है थाइमैक्सोम है, ये देख सकते हैं इस तरीके से, इसमें दूध जैसा निकलेगा। इसे भी इसमें हम आधी डाल देंगे और बंद कर दो। ये जो है इसमें कर दी। अब तीसरी सीसी इनकी है कोरल जी। ये भाइयों आधी आधी सीसी इसलिए लगा रहे हैं कि आधे से कुछ कम लगा रहे हैं कि वो खेत जो है रकबे में कम है। बरसात होने की वजह से अलग अलग हिसाब से लगा रहे हैं। अब कोरल जी निकाल लो, नहीं तो फिर उसे भी पूरे खेत की एकदम ही डोज हो जाती दोनों की, लेकिन बरसात ने सारा मज़ा ख़राब कर दिया। पर चलो कोई बात नहीं, जैसा परमात्मा करे वो अच्छा है। जी
लो जी ये लो है।
जी, इसकी आप निशानी कर लो, आधे से कुछ कम करिए इसे। भाई देख सकते हैं इसमें जो है कोरल जी है ये ये बस बस बस, होगी। बहुत बढ़िया। तीनों दवाई हमारी मिल गई, अब हम इसमें कोटिंग करेंगे। इसकी कोटिंग करी जाएगी। कोटिंग कर लो भैया, अच्छे से मिलेगी सब बहुत बढ़िया तरीके से। फिर इसमें मिला देंगे इसे मिक्स करके। भाई राख मिलाने से एक फ़ायदा है कि दवाई जो है डाई में पसेव नहीं लगती। नहीं तो अगर हम इसे डायरेक्ट इस पर दवाई में डाल लेंगे इसके ऊपर डाई के तो ये लिक्विड जो है इसे पसेव आ जाएगा और इससे जो है खाद अच्छे से फैल नहीं पाने का। भाइयों, हमारा जो पहला खाद है डीएपी और पोटास, उसे एक बार पहले बारीक मिला लेंगे, उसके बाद में जो ये हमने मिश्रण तैयार करा, फिर उसे कर देंगे तो दवाई पे डाई के साथ में अच्छी कोटिंग हो जाएगी। ये बिल्कुल सही तरीका है। भाइयों, इसे जो है कोटिंग पूरे लिक्विड को हमने इसमें मिला दिया। इसे मतलब दवाई का जो लिक्विड था, राख पर डाल के।
लगाऊँ और बता सकती हो।
बताओ आप चेक करो, ज़्यादा पिंगल तो नहीं रही?
नहीं वैसे तो सही है। ये ना।
पसे तो नहीं दे रही? बस तो भाई से रला दो अच्छे से। ऐसे कर लो। अब यो इस हिसाब से बखेरनी है पूरे खेत में खुडो खुड, जो पूरे खेत में एक सार बिखर जा।
हम्म हम्म। ठीक।
ठीक है जी?
ठीक है भाई साहब।
भाई इसे जो है बारीक तरीके से मिक्स कर लें, जिससे कि जो हमारी दवाई जो है एक पोटास में और डीएपी का जो दाना है उस पर बिल्कुल कोट हो जाए बहुत अच्छे से। इसकी यही कलाकारी है, नहीं तो ये आप इसे नहीं कर सकते। भाइयों, अब जो है झोली में खाद भर रहे हैं। हमारे यहाँ पे जो है झोली में खाद भरा जाता है। भाइयों, अब जो है खेत में खाद डालना शुरू कर दिया है। देख सकते हैं, खूड़ के हिसाब से खाद डाला जा रहा है। ये देख सकते हैं, ये बिल्कुल जो है खूड़ से अगर हम डालते हैं तो पेंडों के ऊपर ही दवाई आ जाती है। देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त। बिंदर भैया, हड़ की दवाई डालियो। ठीक ठीक ठीक। भाइयों, दवाई जो है इस तरीके से डाली जाएगी। अब हम दिखा देंगे इसमें मिट्टी किस तरीके से करी जाएगी, क्योंकि अगर हम ट्रैक्टर का मैडा लगाएँगे तो भाइयों गिल्ला खेत है, खेत बैठ जाएगा। पुनीत भाई, एक बार थोड़ी सी भाइयों को मिट्टी दिखा दो किस तरीके से करोगे।
अभी दिखा रहे जी अभी दिखा रहे दोनों तो भैया अभी है।
जी।
कुछ तो बारिश ने काम कर दिया।
भाइयों, देख सकते हैं इस तरीके से जो मिट्टी करी जा रही है हल्की हल्की। अगर रात में बारिश पड़ी तो फिर तो कोई पानी देने की ज़रूरत नहीं है, अगर नहीं पड़ी।
नहीं नीचे से तो गोलाई में तो चिपक आ गई ना बढ़िया।
जी, और अगर मान लो बारिश नहीं पड़ी तो फिर भाइयों इसमें हल्का हल्का सा पानी लगा देंगे। ये तरीका रहेगा। इसमें जो है ब्यात बहुत अच्छा होता है, जमाव अच्छा होता है, क्योंकि हल, हल्की मट्टी रहेगी पेंडे पे। बिंदर भाई जो हैं बहुत परफेक्ट हैं, बहुत ही हिसाब से मिट्टी खाद डाल रहे हैं बिल्कुल इकसार तरीके से। किसान भाइयों, हमारे चैनल का एक ही उसूल है, हम जो वीडियो होती है बिल्कुल सत्यता पर दिखाते हैं। जो हमने दवाई डाली वो भी दिखाई, जो खाद डाला वो भी दिखाया, किस तरीके से डाला वो भी दिखाया। हमारे चैनल का एक ही माध्यम है कि किसान तक बिल्कुल जी, और कैसा हमने गन्ना बोया, कौन सा बीज लगाया और कैसा निकल रहा है, मिल में कैसा जा रहा है।
कैसा गन्ना निकल रहा है वो भी दिख रहा है।
हम अपनी वीडियो के माध्यम से सभी किसान भाइयों का ये चाहते हैं कि उन वो भी कुछ इससे सीख लें। हम ये नहीं कह रहे हम कोई बड़े किसान हैं या कोई ज़्यादा समझदार हैं, जो और बड़े बड़े हमारे समझदार किसान हैं हम उनकी भी वीडियो इसमें शेयर करते हैं। वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर करना, मेरी बात कुछ अच्छी लगी हो तो कमेंट करना,
किसी भाई के पास में कोई नया आइडिया हो तो।
कुछ नया आइडिया हो उसे भी कमेंट करना भाइयों। और जैसा हमने इसमें दवाई डाल रहे हैं, ये जो दवाई है ये हमने पिछले साल लास्ट में आजमाई थी और ये आपके सामने जो बयालीस इंची का खेत है इसमें और इस खेत की जो पेडी थी इसमें हमने लगाई थी। बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है, कोई किसी घबराने वाली बात नहीं है। इसी के साथ में भाइयों वीडियो को विराम देंगे। नमस्कार।